और brokerage रिपोर्ट्स के दम पर कौन से stocks फोकस में रहेंगे उस पर भी नजर डालते हैं। पूजा हमारे साथ जुड़ चुकी है वापस बताने के लिए कौन से stocks brokerage रिपोर्ट्स के दम पर फोकस में रहेंगे। पूजा बताएं।
जी, शुरुआत सबसे पहले pidilite से करेंगे। jp morgan ने ओवरवेट की रेटिंग बरकरार रखी है, लक्ष्य बढ़ा दिया है 2900 से बढ़ाकर 3300 का देख रहे हैं। विप्रो की बात करें तो कल खबर आई थी और उस पर ही कुछ रिपोर्ट्स आई हैं। इन्वेस्टेक ने बिकवाली की राय दी है 460 के लक्ष्य के साथ और मॉर्गन स्टैनली ने अंडरवेट की रेटिंग दी है 421 के लक्ष्य के साथ। इनका कहना है कि नए ऑर्डर से आय में एक परसेंट की बढ़ोतरी की उम्मीद की जा रही है। uno minda कल के दिन काफी फोकस में था। नोमुरा ने खरीदारी की राय अपनी बरकरार रखी है, लक्ष्य देख रहे हैं एक हजार तिरसठ रुपए प्रति शेयर का और इनका कहना है कि आगे भी शेयर में 24 परसेंट की तेजी होने की संभावना है। केमिकल stocks पर भी नजर रखिए, यहाँ पर भी मॉर्गन स्टैनली की रिपोर्ट आई है जिसमें कि कुछ Target रिवाइज हुए हैं। एसआरएफ पर जो Target है वो घटा दिया है, 2557 से घटाकर 2115 का दिया है। आरती इंडस्ट्रीज पर इक्वल वेट की रेटिंग है लेकिन लक्ष्य बढ़ा दिया है, 575 से बढ़ाकर 613 का किया है। और टाटा केमिकल्स में अंडरवेट की रेटिंग है और लक्ष्य भी 904 से घटाकर 843 का दिया है। तो कुछ मिले जुले रिपोर्ट्स आए हैं। इनका कहना है कि कमोडिटीज से जुड़े जो केमिकल्स शेयर हैं वो इन्हें पसंद आ रहे हैं, तो इस पर नजर रखिए। कल हमने देखा था कि सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन कंपनियां फोकस में लगातार यहाँ पर रिपोर्ट्स आ रही हैं, brokerage रिपोर्ट्स आ रही है जिसमें कि गेल पर अंडर परफॉर्म की राय आई है, लक्ष्य देख रहे हैं 167 का, गुजरात गैस पर 460 का लक्ष्य है और पेट्रोनेट एलएनजी पर 240 का लक्ष्य है और तीनों में ही अंडर परफॉर्म की रेटिंग आ रही है जेफरीज की तरफ से। और इनका कहना है कि गेल के वॉल्यूम में काफ़ी तेज़ बढ़ोतरी हो सकती है और गुजरात गैस के मार्जिन और वॉल्यूम बढ़ सकता है। तो ये इस तरह की कुछ कमेंट्री पर निक, निकल कर आ रही है। लेकिन सिटी का कहना है कि थोड़ा सतर्क नजरिया है इनका पेट्रोनेट एलएनजी पर, वहीं गेल, आईजीएल और एमजीएल उन्हें पसंद आ रहा है। आखिर में बात करते हैं zee entertainment की। सीएलएसए ने अपनी रिपोर्ट जारी की है जिसमें कल जो खबर आई थी फंड जुटाने की, उसमें उन्होंने अंडर परफॉर्म की रेटिंग तो अपनी बरकरार रखी है और लक्ष्य देख रहे हैं साढ़े डेढ़ सौ रुपए प्रति शेयर का। तो ये भी स्टॉक है, इस पर भी आप नजर रखिए।
कई सारे stocks फोकस में रहेंगे। zee entertainment और सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज तो कल भी फोकस में थे और आज भी कई brokerage रिपोर्ट्स आई है। आगे।